अगर सुभा सुभा के breakfast में आपको इतना हेल दी नास्ता मिल जाए तो आपका पूरा दिन बन जाएगा Hello everyone, तो आज मैं बनाने जा रहे हूँ ओट से Sunday breakfast में अपनी एक breakfast की recipe जो की आफ सभी को काफी पसंद आएगा और बच्चे बड़े सभी के लिए पहुत ही जाधा फायदेमन है तो मैंने इसके लिए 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 है ओट लिया है मैंने यह छोटे है इससे मैंने दो कप ओट लिया है और इसी से मैंने एक अप बेशन और एक गेहूं का आँटा यानिके रेगुलर आटा और दो कप इसमें दही डाला है दो चम्मच से अरद लेजी या फिर जो छोटा मैंने कप लिया है उट के लिए उसी से मैंने डाल लिया है डाल लिया है मैंने आधा टुगरा शिमला मिर्च बारे काट करके और एक हरी मिर्च एक छोटा सा प्याज जिसको मैंने बारे काट लिया है नमक डाल लिया है और नमक डाल करके इसे एक बार मिक्स कर लेते हैं आप चाहें तो इसमें गाजर डाल सकते हैं और थोड़ा सा डाल लिया है कलर के लिए हल्दी पाउडर तो वन फोट चमच मैंने हल्दी पाउडर डाल लिया है और अब इसमें पानी डाल लेते हैं और पानी डाल करके इसको एक बार मिक्स करते हैं इस तरह मिक्स कर लिया है और मिक्स करके इसे अच्छी तरह मिक्स करके क्योंकि ओठ है न तो ये थोड़ा फूलेगा भी तो थोड़ा सा पानी मैंने डाला है इसमें एक कप पानी और पानी डाल करके इसे फूलने के लिए ढख करके छोड़ देते हैं थोड़ी देर के लिए ताकि ये अच्छी तरह ओठ है वो फूल जाया और अब यहां मैंने तवा चरहा लिया है तवे पे थोरा सा तेल लगा लिया है और अपना ओठ को एक पार देख लेते हैं तो यह देखिए ओठ हमारा अच्छी तरह मिक्स हो गया है फूल गया है भीग गया है दस से पंद्रा मिनट में और यह घूल पतला है तो इसमें और थोड़ा सा पानी मैंने मिला लिया था तो इसमें एक कप और पानी मिलाया है और मिला करके इस तरह मैंने इसका यह देखिए चील्या बना लिया है लेकित को इस तरह थोड़ा सा पतला बनाएंगे तो अपने आप फैल जाता है आपको फैलाने की ज़रुवत नहीं परेगी और आप इसमें अबस्की साइड से थोड़ा तेल लगा लेते हैं साइड साइड से छुड़ा लेते हैं इसे थोरा सा क्योंकि मैंने इसे लोहे के तवे बनाया है आप इसे नॉन स्टिक तवे बनाएंगे तो यह एकदम फटा-फट से निकल जाएगा तो पहले अच्छी तरह इसे एक तरफ से हो जाने दीजिए तब ही आप इसको पल्टे है नहीं तो थोरा तूटने का डर होता है इसे और अब इस तरफ से भी तेड़ लगा लेते हैं तो यह संडे ब्रेकफास्ट में बहुत ही जादा हेल्दी ब्रेकफास्ट है आपको कैसी लगी आज की संडे ब्रेकफास्ट की रेस्पी अगर आपको मेरी यह रेस्पी थोरी से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज एक लाइक करें अपने फेमिली फ्रेंस में सेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए टेस्ट करके बताती हूं इसको कि कैसा हुआ है सब को यह चाहिए बहुत पसंद आया था और सबने बहुत ही ज़्यादा पसंद से खाया था तो मिलेंगे एक और नहीं टेस्ट के साथ में तब तक के लिए टेक क्यार और बाबाई